Hi everyone, welcome back at Technical Analysis World. आज हम सीखेंगे trading method without indicators part five continue करते हुए all four parts are there. तो वो जो फोर पार्ट्स है उनकी लिंक तो मैं रख ही दूंगा एंड स्क्रीन में, पर आज का पार्ट जो है वो बहुत ही अमेजिंग है। अगर हम जब भी विदाउट इंडिकेटर्स कोई ट्रेडिंग प्लान अप्लाई करते हैं तो उसे हम कहते हैं प्राइस एक्शन भी कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं trading method without any indicators. Definitely ऐसा सभी ने सुना होगा, प्राइस इज द गॉड, क्योंकि प्राइस से ही तो सब इंडिकेटर बनते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको इतना बढ़िया सेटअप दिखाने वाला हूँ कैंडल स्टिक का। सबसे पहले एक्शन रिएक्शन तो है ही, पर उसके साथ हम कंबाइन कर देंगे बेरिश कैंडल स्टिक पैटर्न। तो मेरा जो सबसे फेवरेट है वो है hammer, right. So bearish hammer को हम डाउन ट्रेंड के साथ कर देते हैं कंबाइन। सो आज हम सीखेंगे, एग्जाम्पल लाइव लेंगे बीपीसीएल का। ओके फ्रेंड्स, सो चलिए शुरू करते हैं। तब तक चैनल सब्सक्राइब, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए, मैं सब करता हूँ रेडी। तो फ्रेंड्स ये जो मेरा सेटअप है डेली चार्ट पे बीपीसीएल का, आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने में दिक्कत हो तो यहाँ बॉटम से शुरू कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर ट्रेंड लाइन खुद ड्रॉ नहीं करनी है तो हमने एक वीडियो में बताया था कि आपको यहाँ इंडिकेटर से ऑटो ट्रेंड लाइन ड्रॉ का एक फीचर है वो भी मिल जाएगा। So you will not need to draw the trend line. Okay, so यहाँ से अगर मैन्युअली करना है so this way you can draw the trend line. पहले ये बॉटम से ये बॉटम, फिर यहाँ से ये बॉटम, ओके, और फिर और अंदर ड्रॉ करनी है तो आप यहाँ से भी you can draw the more trend line. This is called the multiple trend lines. ये हो गया। अभी main thing is that breakout can be false. तो उस केस में हम क्या करेंगे, ब्रेकआउट कितना वैलिड है उसे हम ऑलवेज क्या करते हैं कि ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ द एक्शन, चलिए उसको लाइन चार्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। This is called action and this is called reaction. Okay, so ये तो मैंने आपको सभी को सिखाया ही हुआ है, पर एक चीज और गौर करने जैसी है कि स्टॉप लॉस ना हो उसके हम प्रिकॉशंस ले सकते हैं, पर वो हो ही ना ऐसी कोई मेथड मेरे पास तो नहीं है, किसी और के पास हो वो अलग बात है, मेरे पास नहीं है। ओके, सो यहाँ पे ये हो गया दो कैंडल का बड़ा fall, trend line has already been broken, it has already taken reaction, आप देख सकते हो, right, it has already taken reaction. And one more thing जिस पे आपको फोकस करना है, तो ये ट्रेडिंग सेटअप आपके लिए बहुत काम का हो सकता है। कई बार क्या होता है दोस्तों, हम यूं ही हैमर यूज कर लेते हैं, पर हैमर का लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें ऐसा सिखाया गया है कि हैमर का लोकेशन टॉप पे होना चाहिए।
ठीक है, ये बेरिश हैमर का, पर उससे भी अच्छा आपको तब मिलेगा रिजल्ट दोस्तों जब ऑलरेडी स्टॉक वीक हो चुका होगा, यानी दो बड़े रेड कैंडल से जो है वो बैर के कंट्रोल में तो आ ही चुका है, पर उसको और डिफाइन प्री डिफाइन करेंगे और फिल्टर करेंगे तो हमें पता चलेगा कि रिएक्शन में एक हैमर है। रिएक्शन यानी ये क्लोज से क्लोज ऊपर होना, ओके, अगर हम शॉर्ट की बात कर रहे हैं तो। And one more one more thing friend, this is only for educational purpose, okay. So now यहाँ पे दिखेगा आपको कि ये बड़ा फॉल और रिएक्शन में यहाँ तक वो गया था पर सस्टेन नहीं हो पाया, एंड फाइनली वहाँ पे एक बड़ा, आप देख सकते हो लॉन्ग अपर शैडो है। ओके, सो हैमर परफेक्ट होनी चाहिए। परफेक्ट हैमर की डेफिनेशन भी मैं आपको बता देता हूँ कि सपोज समझने के लिए इसका हाई हंड्रेड है, राइट, और उसका लो है नाइन्टी रुपीज। ओके, तो रियल बॉडी जो है उसका वन फोर्थ पार्ट क्या आएगा, ninety two point fifty. Okay, so ninety two point fifty के नीचे रियल बॉडी होनी चाहिए। ओके फ्रेंड्स, तो बहुत ही अच्छा मैं ट्रेडिंग व्यू सॉफ्टवेयर पे आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ क्योंकि फीचर्स भी इतने अच्छे हैं। सो, अगर हाई हंड्रेड है, लो नाइन्टी है, तो ओपन और close entire real body should be below one fourth part, यानी हमारा वन फोर्थ पार्ट यहाँ पे होता है ninety two point fifty. Okay, so समझने के लिए मैंने लेवल चेंज किए हुए हैं, so everyone can understand easily, right. तो ये वन फोर्थ पार्ट आपको ऐसे ढूंढना है, या फिर आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट भी ड्रॉ कर सकते हैं टॉप टू बॉटम, और उसमें सिर्फ 25% का लेवल डाल दीजिएगा। हेमर का जो डेडिकेटेड वीडियो हमने बनाया था वो भी मैं सजेशन में यहाँ पे डाल दूंगा, तो वो ज़रूर देखिएगा। ओके, सो यहाँ पे बात आती है डाउन ट्रेंड तो है ही, पर ये वाला सेटअप बहुत बढ़िया होता है कि बेरिश हैमर इन रिएक्शन, और बुलिश केस हो तो bullish hammer in case of reaction, right. So कल के लिए ये लाइव एग्जांपल आपके लिए दोस्तों। सो ये लो है 377.35, if it breaks this level then it can go down. And stop loss, sorry friends, थोड़ा हेल्थ अच्छा नहीं है अभी भी, so stop loss will be the high of this bearish hammer 395.50। और जैसे ये लो ब्रेक होता है मैं ऑलवेज कहता हूँ कि स्टॉप लॉस रिवाइज करते जाइएगा with the high of previous day candle. Okay, और स्टॉप और टारगेट रखना हो तो उसके लिए भी मैंने बताया है कि नियरेस्ट जो बॉटम है वो आपके टारगेट, या फिर as per the trend line ये ट्रेंड लाइन आपका टारगेट बनता है। Okay, and if it opens below this low तो, तो कोई काम का नहीं है, राइट फ्रेंड्स। तो आज का जो हमारा सेटअप था विदाउट इंडिकेटर, जिसमें मैंने आपको सिखाया कि action reaction with bearish hammer. Okay friends, तो इस पर ज़रूर वर्कआउट कीजिएगा, बैकअप इसका बैक टेस्टिंग कीजिएगा। तो आज इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, follow the stop loss.